नमस्कार शभीकों कल हमने सेव शिक्स टॉपिक पड़े थे शिक्स पॉइंट तक आज हम सेवंध पॉइंट से पड़ रहे हैं ये लेशन है फेर प्ले नुनसी प्रेम चंद की बहुत ये अच्छी कहानी है ये तो चलिए आगे स्टार्ट करते हैं जुम्मन जो पंचायत ब के बाद एक देन अलगू अनाउंस दो और फिर अलगू ने गोशना की we have gone into the matter carefully हमने मेटर को हमने इस गटना करम को बहुत हिसावदानी पुरुवक देखा है in our opinion और हमारी राय में जुमन वेस्ट पेहिस और हमारी द्रश्टी में जुमन को अपनी चाची को एक मासिक बता देना चाहिए or else the property was back to her ने था property है वो वापस उसकी चाची की हो जाएगी now the two friends were seldom seen together अब दोनों मित्रों को कभी मुश्किल से ही एक साथ देखा गया the bond of friendship between them was broken उन दोनों के मद्य जो मित्रता का बंदन था वो तूट चुका था in fact जुमन वाज अल्गू's enemy and wanted her his revenge और वास्तों में जुमन अब अल्गू का दुश्मन बन गया था और वह उससे अपना बदला लेना चाहता था क्योंकि अल दिन बीचते गए and as a luck और जैसा की बुरा भाग गया था would have come it would have it बुरा भाग गयी था अल्गू चोधरी का अल्गू चोधरी found himself in a tight sport अल्गू चोधरी की मुश्किलें बढ़ गई थी tight sport means उसकी मुश्किलें बढ़ जाना one of his fine pair of blocks died उसका जो एक जोड़ा था बहुत ही अच्छा बेलों का उनमें से एक मर गया था and he is sold the other to samzhu sahoo और दूसरा उसने samzhu sahoo को बेच दिया a car driver of the village जोकी गाओं में एक बेल गाड़ी का बेल गाड़ी was that sahoo would pay the price of the block in a month's time और यह understanding हुई यह सम्झोता किया गया कि sahoo एक महिने के वितर वितर उस बेल की कीमत अलगु चोड़ी को दे देगा it so happened that the block died within a month और अब हुआ ऐसा कि अलगु चोड़ी ने जो बेल बेचा था वह एक महिने से पहले ही मर गया several months after the block's date अलगु रिमाइंड सहoo of the money he had not yet paid कई महिने बीच जाने के बाद उस बेल की मरत्यू के बाद अलगु चोड़ी सहoo को उस पैसे के बारे में जो कि उसने अभी तक नहीं चुकाया था के बारे में याद गरवाता रहा सहoo got very annoyed सहoo बहुत परेशान हो गया I cannot pay you a penny for the rage बीस्ट यू सॉल्ट में उस रेश्ट का मतलब होता है बिना काम का बेकार आवारा उस आवारा पसुग जानवर के लिए बीस्ट जानवर को कहते हैं मैं एक पैसा भी तुम्हें नहीं दूंगा जो तुमने मुझे बेचा था वह हमारे लिए बरबादी के सिवाई कुछ नहीं लेकर क्या आया I have a block use it for a month and then return it to me मेरे पास एक बेल है आप इसे एक महीने यूज करें परियोग मिले और मुझे वापस लोटा दे नॉमनी फोर देड़ ब्लॉक ही सेड अंगरी ली उसने गुस्टे से कहा कि उस मरे वे बेल के लिए मैं तुम्हें कोई पैसा नहीं दूँगा अल्गु डिसाइडेड टू रेफर दे केस टू दे पंचायत अल्गु ने निच्चे किया कि अब इस मामले को पंचायत में ले जाया जाए पर इस सेकंड टाइम इन फ्यू मन्स और कुछ ही महिनों में दूसरी बार प्रिपरेशन्स फॉर होल्डिंग दपंचायत बिठाने के लिए सारी तैयारियां की गई अब बहुत पार्टी स्टार्टेड मीटिंग पीपल शीकिंग दियर सपोर्ट और फिर दोनों पार्टियों याने अल्गु चोधरी और समजु चोधरी नी समझु से उने लोगों से मिलना शुरू कर दिया ताकि वह अपने बाराई के लिये उन्हें उनका सारा ले सके अब सभू को पंचायत का मुक्षे पंच चुनने का अवसर दिया जाए मैं उसके डीसिजन से उसके निर्णे से बता रहूँगा सहु साह इस सांस एंड प्रोपोज दे नेम अफ जुमन सहु ने मुक्ष पाया और ऐसा देख करके उसने जुमन का नाम लिया अल्गू साट सेंक एंड ही टरंड फैल अल्गू का दिल बेट गया और वहें पीला पड़ गया बट वाट कुड ही डू परंतु गया करके आ सकता था दो मॉमेंट जुमन ही बिकेम हेड बंच ही रियलाइज इस रिस्पोंसिबलेटी एजज एंड दे डिगनिटी ओफ इस ओफिस और जिस शन जुमन को मुख्य पंच बनाया गया उसने अपने जुम्मेदारी को महसूस किया और उसने अपने कार्य को अपने नियती को याद किया क्या वहें उस उन्च स्थान पर बेट करके अब अपना बदला ले सकता है वहें अपने निजी भावनाओं को इस तरह से सत्य बोलने और निरने करने के बीच में नहीं लाएगा बहुत अलगू और सहू स्थेटेट दियर केसे दोनों अलगू और सहू ने अपने केस अपनी अपनी बातें सामने रखी उन दोनों से प्रशन पूछे गए और पूरे केस को पूरे मामले को गहराई से जांचा गया परखा गया और फिर जोमन खड़ा हुआ और उसने गोशना की हमने ये निश्चे किया है या हमारी ये राय है कि सहू को अलगू चोधरी को उस बेल के बदले पैसे देने चाहिए और जब सहू ने उस बेल को खरीदा था इसको ने किसी परकार की आक्शन मता थी ने किसी परकार का कोई रोग था देथ आप दे बलग वाज अनफॉर्चनेट उस बेल की मृत्यू तो अनफॉर्चनेट यानि दुर्भग्य पूर्ण हुई है ऐसामाई एक मृत्यू है उसकी बट अलगू के नोट बी ब्लेम्ड फोर इट परंतु बलगू को इसके लिए आप दोशी नहीं ठैरा सकते अलगू चुद नोट कंटेइन हिस फिलिंग्स अलगू अपनी भावनाओं को भावनाओं में समा नहीं सकता था यानि उसे बहुत खुशी हो रही थी कि उसने सही फेसला किया है जुमन ने उसने खड़ाय होकर के बार बार कहा विक्ट्री टू द पंचायत की विजए हुई दिस इजस्टिस यह जाय है गॉड लिवस इन द वोईस आप द पंच भगवान की आवाज पंच में निवास करते हैं पंच की आवाज में भगवान निवास करते हैं सुन आक्टरो और फि इंब्रेस्ड एन और फिर कहा से लास्ट पंचायत पिछली पंचायत से आई हैड बीकम योर एनमी में तुम्हारा सत्रू बन गया था टोड़े आई रिलाइस देट इट मीन टू बी अपंच आज मैंने महसूस किया है कि एक पंच होने का क्या मतलब होता है एक पंच एस न जानता है let no one deviate from the path of justice and truth for friendship or animity अब किसी को अपना रास्ता न्याय और सची मित्रता या फिर सत्रूता के लिए किसी से अपना सचा रास्ता जो होता है वह छोड़ नहीं देना चाहिए यानि अपना अपने रास्ता नहीं मोड़ना चाहिए अपने रास्ते पर हमें शाडिग रहना चाहिए सत्यता के रास्ते पर अलगो एंब्रेश्ड हिस फ्रेंड एड वेप्ट अलगो ने अपने मित्र को गले लगाया और रोया and his tears washed away all his dirt of misunderstanding between them और फिर उन दोनों के मद्य जितने भी misunderstanding यानि मत बेद थे उन सभी को उसने अपने आशों के साथ दो धिया ये एक बहुत ये अच्छी खाने थी कि हमें अपनी मित्रता या सत्रुता के बीच में न्याई के बीच में सत्रुता या मित्रता को आड़े नहीं आने देना चाहिए न्याई जो होता है सत्य होता है वही रखना चाहिए प्रेम चंद की एक हाने बहुत यह अच्छी होप कि आपको यह समझ में आये होगी यदि यह आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और दूसरी बात मैंने देखा कि 75% से लोग जो नोट सब्सक्राइब है जो मेरे चैनल पर देखते हैं करप्यावन से निवेदन है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दन्यवाद